हेलो एवरीवन, मैं हूं अमित द्विवेदी। हम लोग MP board accounts पढ़ रहे थे क्लास 11th के लिए राठी की बुक से, ये बुक है। तो चलिए क्वेश्चन करना स्टार्ट करते हैं। लास्ट वीडियो में आपने क्वेश्चन नंबर 18 तक देख लिया था, 17 तक, तो हमें आज 18 क्वेश्चन से जनरल एंट्रीज करना है। हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं वो भी इस क्लासेस को पढ़ सकते हैं। आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही एक साथ journal entry करवाऊंगा मैं, ठीक है। तो 18वें क्वेश्चन पर आते हैं। आज मैंने पीडीएफ फाइल नहीं बनाई है तो सारी एंट्री बोर्ड पर ही करवाऊंगा मैं, जिस तरीके से क्लास में करवाता हूँ। 18 क्वेश्चन पर आइए। यहाँ लिखा है भाई बिजनेस शुरू किया है, कैश 15,000 रुपये, फर्नीचर 5,000 रुपये से। तो पहली journal entry क्या हो जाएगी बताओ जरा। अच्छा, आप डेट भी डाल दें, डेट दिया नहीं है तो बिजनेस शुरू किया है तो फर्स्ट एंट्री हो जाएगी कैश अकाउंट डेबिट। आप लोग मेरे साथ साथ लाइव बिल्कुल नोट करते जाएं। कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा कितने रुपए से सर? कैश है 15,000 रुपए का, तो 15,000 रुपए से इसको कर देंगे डेबिट में। फिर फर्नीचर भी डेबिट करना है तो फर्नीचर भी डेबिट हो जाएगा, फर्नीचर अकाउंट डेबिट। और इनका टोटल कहाँ जाएगा? To capital. Business जब शुरू करते हैं तो टू कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं। 5,000 रुपए का फर्नीचर है, टोटल 15 और 5 कितने होते हैं? 20,000 रुपए। 20,000 रुपए से बिजनेस शुरू किया। नरेशन क्या हो जाएगी? Being started business. Narration आपको पूरा लिखना है, मैंने बोल दिया है। तो ये पहली एंट्री थी। कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। परचेज गुड्स फ्रॉम राम 8,575 रुपए। राम से 8,575 रुपए का गुड्स खरीदा है। परचेज है, राम से खरीदा है तो क्रेडिट ट्रांजैक्शन हो गया, उधार है, कैश पेमेंट के बारे में बोला नहीं है तो सिंपल सी एंट्री हो जाएगी क्या? परचेज अकाउंट डेबिट हो जाएगा और यहां पर आ जाएगा टू राम्स अकाउंट। क्लियर हो गया? कितने रुपए का खरीदा है? 8,575 रुपए, 8575। हालांकि यहाँ पे पॉइंट लगा है, मैं मान के चलता हूं कि वो बाय मिस्टेक हो गया है, ठीक है। तो यहां पर हो जाएगा narration being goods purchase. Clear हो गया? इसको आप लोग नोट करिए, फिर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, सब कुछ यही करना है। अब मैंने ये लिख दिया, अब इसको मिटा दूंगा मैं आगे, ठीक है। 1 2 3 मिटा देता हूं मैं। चलिए वापस आए। अच्छा, इसको इस तरीके से मिटाना पड़ेगा इरेजर से। भाई ये पेज फिक्स कर दिया है मैंने journal entry करने के लिए, तो ये दोनों नोट कर लिया। अब आगे बढ़ते हैं।
क्लीन करने से वो भी जा रहा है। मैं कुछ दूसरा तरीका निकालूंगा अभी जिससे और जल्दी हो जाए। चलो ये हो गया, फिर आगे बढ़ते हैं। तीसरी journal entry पर आ जाओ जरा। तीसरी journal entry है, मोहन को दिया है 6450 रुपए इन फुल पेमेंट ऑफ 6500 रुपए। ध्यान से देखो, हमें मोहन को कितने रुपए देने थे? 6500 रुपए, और हमने दिया कितना है भाई? 6450 रुपए। बाकी का पैसा कहाँ गया? 50 रुपए डिस्काउंट में। तो एंट्री क्या बन जाएगी? Mohan's account debit. ये तीसरी एंट्री है इसकी, ठीक है। तो तीसरी एंट्री लिखो जरा, Mohan's account debit to cash account और टू डिस्काउंट अकाउंट। मोहन को देने थे कितने? 6500 रुपीज, तो यहां पर 6500 आ जाएगा। टू कैश अकाउंट में 6450 रुपीज और डिस्काउंट में कितना जाएगा? 50 रुपए। नरेशन क्या लिखेंगे? Being cash paid to Mohan. इस तरीके से आपको नरेशन लिख लेना है। चौथी एंट्री पर आ जाओ जरा। नेक्स्ट ट्रांजेक्शन क्या दिया हुआ है? Goods worth rupees 200 was stolen. 200 रुपए का माल चोरी हो गया। चोरी हो गया तो हमको बिजनेस में हो गया लॉस, तो इसको हम लिखेंगे loss by theft. Okay, loss by theft account को डेबिट कर देंगे और गुड्स के चोरी होने से हमारा परचेज कम हो गया, तो यहां पर क्या लिख देंगे? To purchase account. Amount कितना आएगा? 200 रुपए। नरेशन आप लोग अब खुद से लिख लेंगे। नरेशन में यहां पर बीइंग लिखना है, उसके बाद गुड्स लॉस बाय थेफ्ट खुद से लिख लेना। क्लियर हो गया? आगे बढ़ जाएं, इसको नोट करते जाना है आपको साथ साथ में ही। अगर ज्यादा दिक्कत होगी तो वीडियो को पॉज करके भी रोक सकते हैं। अब मैंने पूरा मिटा दिया, अब इसमें नया लिखेंगे। तो 200 रुपए का चोरी हो गया, इनकम टैक्स पे करा है 800 रुपए। ध्यान से सुनो, इसको समझा देता हूं मैं। इनकम टैक्स 800 रुपए पे करा है। इनकम टैक्स बिजनेसमैन अपना पेमेंट करता है, बिजनेस का कोई इनकम टैक्स नहीं होता है। तो अगर बिजनेसमैन बिजनेस के पैसे से इनकम टैक्स पे कर रहा है, उसको हम ड्राइंग्स मानेंगे। तो एंट्री क्या हो जाएगी? Drawings account debit to cash account. Logic क्या है कि भाई इनकम टैक्स दिया है वो उसका पर्सनल एक्सपेंसेस है, तो पांचवी journal entry क्या बन जाएगी? Drawings account debit, drawings account debit to cheque से तो नहीं दिया ना, नहीं, तो एंट्री हो जाएगी टू कैश अकाउंट। कितना? 200 है कि 500 रुपए है? 800 रुपए है, तो चलो इसको 800 लिख देते हैं। Drawings account debit to cash account 800 रुपए। नरेशन में लिख देना being income tax paid. Clear हो गया? नरेशन आपको खुद ही लिखना है। अब आगे बढ़ जाएं, ये भी हो गया। क्वेश्चन नंबर 19 पर आते हैं। बिजनेस शुरू किया है 6,000 60,000 के कैश से, 20,000 के गुड्स से। सिंपल journal entry होना है। जरा देखो क्वेश्चन नंबर 19। इस तरीके के क्वेश्चन सब आप लोग पहले भी कर चुके हैं। तो बिजनेस में पैसा आ गया कितना, कैश अकाउंट डेबिट 60,000, 60,000 रुपए आया। और अगर गुड्स को भी लाता है तो स्टॉक हमारा बढ़ेगा, तो एंट्री हो जाएगी स्टॉक अकाउंट डेबिट। गुड्स कितना लाया है भाई, वो गुड्स लाया है 20,000 रुपए। इन दोनों का टोटल कितना चला जाएगा, 80,000 रुपए टू कैपिटल अकाउंट में। तो एंट्री क्या बन जाएगी, cash account debit, stock account debit to capital account. Clear हो गया? नरेशन क्या होगी, being started business with cash and goods. Clear हो गया? नेक्स्ट ट्रांजेक्शन पर चलें। Goods purchase from Gauri Shankar 22,500 रुपए। ये भी आसान एंट्री है, जरा देखो सेकेंड ट्रांजेक्शन है इसका। गौरी शंकर से गुड्स खरीदा है, तो एंट्री क्या हो जाएगी भाई, खरीदा मतलब परचेस, तो एंट्री हो जाएगी परचेस अकाउंट डेबिट और यहां पर आ जाएगा टू गौरी शंकर्स अकाउंट। कितने रुपए का गुड्स खरीदा है, अमाउंट देख लो जरा, 22,500 रुपए का, तो 22,500 रुपए ये एंट्री हो जाएगी, 22,500 रुपए। नरेशन में क्या लिखेंगे, being goods purchase from Gauri Shankar, ठीक है, या इतना भी लिख दो, बीइंग गुड्स परचेज। अगला ट्रांजेक्शन क्या है, गुड्स बेचा है 20,000 रुपए का धर्मेंद्र को, 10% का ट्रेड डिस्काउंट है। डेट दिया है तो भाई डेट आप लोग डालते जाना। 8 जनवरी को क्या ट्रांजेक्शन किया है देखो जरा, गुड्स सोल्ड करा है धर्मेंद्र को, तो एंट्री क्या हो जाएगी, धर्मेंद्र को डेबिट कर देंगे, तो एंट्री हो जाएगी धर्मेंद्र अकाउंट डेबिट हो जाएगा और टू सेल्स अकाउंट आएगा, ठीक है। अमाउंट कितना लिखेंगे, 20,000 रुपए का गुड्स था और 10% का ट्रेड डिस्काउंट घटा दो तो 20,000 का 10% 2,000 रुपए होता है, उसको घटाने के बाद अमाउंट बचेगा 18,000 रुपए का। क्लियर हो गया? नरेशन क्या लिखेंगे, being goods sold to Dharmendra. फिर विड्रॉ कैश 1,000 रुपए और गुड्स 800 रुपए फॉर पर्सनल यूज, तो ये हमारी 10 जनवरी की जो एंट्री है वो ड्राइंग्स हो जाएगी, ठीक है। 10 जनवरी को उसने गुड्स और कैश विड्रॉ करा है, तो सबसे पहले आप ड्राइंग्स को डेबिट कर दो, तो एंट्री क्या हो जाएगी, ड्राइंग्स अकाउंट हो जाएगा डेबिट में। अब जो जो विड्रॉ करा क्रेडिट में लिख दो, तो गुड्स 800 का और 1,000 रुपए कैश, तो यहां पर आ जाएगा टू कैश अकाउंट कितना, 1000 रुपए और टू गुड्स जब भी विड्रॉ करता है तो हम परचेस को ही क्रेडिट कर देंगे, कितना 800 रुपए। तो ड्राइंग एक्चुअल में कितना किया उसने 1800 रुपए का। यहां नरेशन लिख देना, being goods withdrawn and cash withdrawn भी लिख देना। क्लियर है? नेक्स्ट journal entry क्या है भाई? Goods worth ₹600 free distributed as advertisement. अब 15 जनवरी की एंट्री है, जरा इसको समझ लो। बिजनेसमैन ने एडवर्टीजमेंट मतलब प्रचार प्रसार करने के लिए अपने बिजनेस का गुड्स किसी को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, तो उससे हमारा गुड्स तो कम हो गया ना, ठीक है। तो एंट्री क्या हो, इसको फ्री सैंपल कहते हैं एक्चुअल में। तो एंट्री क्या हो जाएगी, free sample account debit to purchase account. Purchase को क्रेडिट क्यों करेंगे? क्योंकि गुड्स को दिया है तो गुड्स कम हो गया है। तो एंट्री क्या बन जाएगी, कितने तारीख की बात है ये सर? ये बात है 15 तारीख की और 600 रुपए का अमाउंट है। तो 15 जनवरी को एंट्री हो जाएगी free sample account debit to में परचेज आएगा, टू परचेज अकाउंट। परचेज को क्रेडिट क्यों किया हमने? क्योंकि हमारा गुड्स उसने फ्री सैंपल में 600 रुपए का दिया है, जिससे हमारा परचेज का बैलेंस कम हो गया है। क्लियर हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े। सर 20वां क्वेश्चन करवाइए, बड़ा खतरनाक लग रहा है। कोई खतरनाक नहीं है, सब आसान है। चलो 20वें में भी यही है, बिजनेस शुरू किया गुड्स से और कैश से, तो गुड्स को डेबिट कर देंगे, कैश को डेबिट कर देंगे और टू कैपिटल आ जाएगा 5000 3000 रुपए। क्वेश्चन नंबर कौन सा है? 20वां है। तो आओ जरा क्वेश्चन नंबर 20। अब मैं डेट नहीं लिखूंगा, डेट आप खुद लिख लेना। तो गुड्स को डेबिट करना मतलब stock account debit, stock account debit, फिर कैश भी आया है बिजनेस में तो कैश अकाउंट डेबिट, और क्रेडिट में क्या जाएगा भाई? To capital account. Amount कितना है? 5000 और 3000 रुपए। 5000 रुपए का गुड्स है, 3000 रुपए का कैश है, टोटल पैसा बिजनेस में आया 8000 रुपए। इसको टू कैपिटल अकाउंट के नाम से ट्रांसफर कर देंगे कैपिटल में, ठीक है। Narration being started business with cash and goods. अगला ट्रांजैक्शन क्या है? परचेज गुड्स फ्रॉम सुरेश 1000 रुपए का, 5% 10% का ट्रेड डिस्काउंट है, 5% का कैश डिस्काउंट है। 6 जनवरी की बात है। अब जरा यहां पर देखो दूसरा ट्रांजैक्शन 6 जनवरी को। सबसे पहले तो journal entry बना लो, क्या हो जाएगा? तो सर journal entry हो जाएगी परचेज अकाउंट डेबिट हो जाएगा, फिर टू कैश अकाउंट होगा, टू कैश अकाउंट और फिर आ जाएगा to discount account, to discount account. Goods कितने का परचेज किया है इसने? सर गुड्स पर खरीदा है 1000 का, 10% टीडी है तो 1000 का 10% घटा दो 100 रुपये, तो 900 बचेगा। और सर 900 का 5% 45 रुपये कैश डिस्काउंट हो गया, तो हमने कैश पेमेंट कितना किया है 855 रुपये। ये किस तरीके से होता है मैंने पहले ही समझा दिया था भाई। सबसे पहले जो भी अमाउंट दी हो, जैसे मान लो टोटल हमने यहाँ पर सामान खरीदा 1000 रुपये का, उस पर हम पहले 10% का ट्रेड डिस्काउंट माइनस कर देंगे 100 रुपये, तो कितना बचेगा 900 रुपये। फिर जो कैश डिस्काउंट निकालते हैं वो इस बचे हुए अमाउंट का 5%, मतलब 900 का 5% निकालना है 45 रुपये, तो फाइनल अमाउंट कितना बचेगा 855 रुपये। क्लियर हो गया? इस तरीके की कैलकुलेशन करना है आपको, ये चीजें सीखना पड़ेगा अब। ओके, आगे बढ़े। सर ये तो बढ़िया समझ में आ गया, बिल्कुल आएगा। 12 तारीख को चलो 1500 रुपए का गुड्स बेचा है, 5% डिस्काउंट पर फुल पेमेंट मिल गया है, 25% का कैश डिस्काउंट, नहीं 25 रुपए का कैश डिस्काउंट है। ध्यान से सुनो, इस क्वेश्चन में डिस्काउंट का परसेंट नहीं दिया है, उसने बोला 25 रुपए का कैश डिस्काउंट है। क्लियर हो गया? कितने तारीख की बात है ये? 12 तारीख। सोल्ड है तो एंट्री बना लेते हैं पहले। सोल्ड मतलब सेल्स, और सेल्स कहाँ जाएगा? क्रेडिट में। 12 तारीख की बात है, एंट्री हो जाएगी, पैसा तो बिजनेस में आ रहा है ना, तो एंट्री हो जाएगी कैश अकाउंट डेबिट, फिर डिस्काउंट को भी डेबिट करेंगे तो discount account debit to sales account, sales को क्रेडिट कर देंगे। कितने रुपए का है अब ध्यान से देखो जरा, तो सर यहाँ पे 1500 रुपए का है जिसपे 5% ट्रेड डिस्काउंट है, तो 1500 का 5% 75 रुपए होता है, तो 1425 रुपए की हमारी सेल्स है जिसमें 25 रुपए कैश डिस्काउंट दिया है, मतलब पैसा हमारे पास 1400 रुपए का आया है। क्लियर हो गया ना? परसेंटेज निकालना आपको अच्छे से सीखना पड़ेगा। मैंने पिछली क्लास में शॉर्टकट बताया था, तो शॉर्टकट तरीके से ही निकालोगे तो अच्छा रहेगा। आगे बढ़ जाएं। Sir withdraw for personal use 100 रुपए का गुड्स और 200 रुपए का कैश, 15 जनवरी की बात है, तो सर ये तो ड्राइंग्स हो जाएगा। तो चलो जरा देखो, 15 जनवरी को पर्सनल यूज के लिए विड्रॉ करा है, तो एंट्री क्या हो जाएगी? ड्राइंग्स को डेबिट कर देते हैं, तो एंट्री हो जाएगी ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट। जो जो विड्रॉ किया है, गुड्स किया है तो परचेज को क्रेडिट कर दो भाई, टू परचेज अकाउंट, और कैश भी निकाला है तो टू कैश अकाउंट। कितने कितने रुपए का है ये भी देख लो जरा।
सर यहां पर दिया है गुड्स है 100 रुपए का, कैश है 200 रुपए का, तो गुड्स के आगे 100 रुपए, कैश के आगे 200 रुपए, और डेबिट में कितना आएगा, ड्राइंग्स टोटल 300 रुपए। ठीक है, नरेशन क्या हो जाएगी, being cash withdrawal and goods withdrawal for personal use. तो इसको आपको नोट करना है। अब पीडीएफ नहीं दूंगा मैं, है ना, अब जो भी सॉल्यूशन होगा यहीं पर वीडियो में ही मिल जाया करेगा, उससे मेरा टाइम बचता है एक्चुअल में। इसको कर दिया क्लीन, आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 21 पर आ जाओ। क्वेश्चन नंबर 21 में भी वही कहानी है। शुरू ये बेसिक जनरल एंट्रीज है, मैं करवा दे रहा हूँ, मतलब चैप्टर खत्म है, अब कुछ नया नहीं है। बिजनेस शुरू किया है 6000 रुपए से, तो भाई एंट्री क्या हो जाएगी बताओ जरा। 6000 से बिजनेस शुरू किया तो आप कहेंगे सर ये तो मुझसे ही बन जाएगा, मैं ही पढ़ाना शुरू कर देता हूँ 11th class. अरे रुको जरा, अभी बहुत बचा है। Cash account debit to capital account, कितने रुपए अमाउंट है, 6000 रुपए। नरेशन क्या हो जाएगा, बीइंग गुड्स परचेज। पहली एंट्री क्लियर हो गई। फिर दूसरी एंट्री क्या है भाई, दूसरी एंट्री में है गुड्स परचेज फ्रॉम श्याम 3000 रुपए, तो एंट्री क्या हो जाएगी, purchase account debit to Shyam's account, कितना सर ये है 3000 रुपए, तो इसको भी लिख दो, इसकी भी नरेशन आपको अच्छे से लिख लेना है, 3000 रुपए। आगे बढ़ जाएं, बैंक में जमा किया है 4000 रुपए, तो सर ये तो बड़ा आसान ट्रांजैक्शन है, बैंक का बैलेंस बढ़ जाएगा, तो एंट्री क्या हो जाएगी, बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएगा, और हमारे बिजनेस से पैसा गया है तो टू में आ जाएगा कैश अकाउंट, तो एंट्री बनेगी bank account debit to cash account, कितने रुपए, 4000 रुपए। नरेशन क्या लिखेंगे, वही being cash deposited into bank. Clear हो गया। इधर ही कर देता हूं एक दो जनरल एंट्रीज, आओ जरा देखो। सर अगला ट्रांजैक्शन है, फर्नीचर खरीदा है 2000 रुपए का, कितने तारीख की बात है, चौथे ट्रांजैक्शन में, तो फर्नीचर खरीदा है तो फर्नीचर को डेबिट कर देंगे, एंट्री हो जाएगी फर्नीचर अकाउंट डेबिट, कितना, 2000 रुपए, और टू में आ जाएगा कैश अकाउंट, कितने रुपए का है सर ये कैश, देखो दिया है ना 2000 रुपए, यहां पर आ जाएगा। नरेशन तो आप खुद ही लिख लेंगे, बीइंग फर्नीचर परचेस्ड। क्लियर है, राइटिंग पर मत जाना भाई, समझना है कॉन्सेप्ट है ना, मेरा कोई एग्जाम नहीं है अभी। Paid cheque to Shyam in full settlement 2950 रुपए। ध्यान से देखो, श्याम से हमने 3000 का सामान खरीदा था, अब उसको हमने फुल सेटलमेंट में 2950 रुपए दिए हैं, तो यहां पर आप जरा समझ लो एंट्री क्या हो जाएगी, श्याम को कर देंगे डेबिट में, ठीक है।
एंट्री हो जाएगी श्याम्स अकाउंट डेबिट, कितना रुपए? 3000 देना था, लेकिन हमने चेक से पेमेंट करा है तो बैंक को क्रेडिट कर देंगे, तो टू बैंक अकाउंट हो जाएगा। कितने रुपए का चेक दिया है भाई? 2950 रुपए का। बाकी का अमाउंट कहाँ चला जाएगा? डिस्काउंट में, तो टू डिस्काउंट। कितने रुपए का डिस्काउंट? 50 रुपए का। कहाँ से? 3000 में 2950 घटा दो, आ जाएगा। नरेशन लिख लेना। नेक्स्ट एंड लास्ट ट्रांजेक्शन क्या है? Goods distributed as free sample 200 रुपए। आप कहेंगे सर लास्ट वाले क्वेश्चन में भी तो फ्री सैंपल की एंट्री किया था, बिल्कुल वही एंट्री है। क्या एंट्री हो जाएगी? फ्री सैंपल अकाउंट डेबिट कर देंगे और टू में क्या हो जाएगा? Purchase account. क्यों होगा परचेज? क्योंकि हमने परचेज वाला गुड्स दिया है जिससे हमारा परचेज कम हो गया है, इसलिए इसको हम क्रेडिट पे लिखेंगे। क्लियर हो गया? आपको इसको नोट करना है या स्क्रीनशॉट लेना है, नोट करो फिर आगे पढ़ते हैं। चलिए नोट कर लिया है, I hope आपने नोट कर लिया होगा। तो अब हम आते हैं, इसको पूरा फिर से मिटाता हूं मैं और क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ चलते हैं। 22वें क्वेश्चन में आओ जरा फिर से। 22वें क्वेश्चन में वही कहानी है, paid 4750 in full payment of 4800 to Mohanlal. तो हमने मोहनलाल को पैसे दिए हैं। पहला ट्रांजेक्शन देखो, एंट्री क्या बन जाएगी? मोहनलाल को कर देंगे डेबिट में, क्योंकि उसको पैसे देने हैं मोहनलाल को, ठीक है। तो एंट्री बनेगी मोहनलाल्स अकाउंट डेबिट हो जाएगा to cash account, to cash account और टू में डिस्काउंट अकाउंट। मोहनलाल को 4800 रुपये देना था, जिसमें हमने 4750 रुपये दिया है, 50 रुपए का हो गया डिस्काउंट। नरेशन क्या लिखेंगे? Being cash paid to Mohanlal. समझ में आ गया? कोई डाउट हो तो आप कमेंट में डाउट पूछ भी सकते हैं। ओके, एक कस्टमर है ज्ञानचंद, जिसने हमसे 6000 रुपए लिए थे, दिवालिया हो गया और वो 60 पैसा इन रुपीज ही पेमेंट करा है। ध्यान से सुनो, 60 पैसा इन रुपीज मतलब एक रुपए में 60 पैसा पेमेंट करा है, मतलब टोटल अमाउंट का 60% पे करा है।
1 रुपए का 60 पैसा 60% होता है, तो ये परसेंट बताने का इनका इनडायरेक्ट तरीका है। तो अब जब भी इस तरीके से आए समझ जाओगे ना। ही पे 60 पैसा इन रुपीज, मतलब कि 6000 रुपए का 60% अमाउंट पे करा है, तो बाकी का पैसा कहाँ गया, वो डूब गया। ठीक है, डूब गया मतलब बैड डेट्स हो गया। तो अब हम यहां पर बैड डेट्स में रिकॉर्ड कर देंगे उसको, तो एंट्री हो जाएगी कैश अकाउंट डेबिट, उसका नाम था ज्ञानचंद्र। ओके, ज्ञानचंद। तो जरा ध्यान से देखो, हमारे पास पैसे कितने आए, कैश अकाउंट डेबिट 6000 रुपए का 60% मतलब 3600 रुपए पेमेंट कर दिया उसने, बाकी का पैसा कहाँ गया, बैड डेट्स हो गया। तो बैड डेट्स अकाउंट डेबिट कितने रुपए, 2400 रुपए, और टू ज्ञानचंद। ज्ञानचंद से हमको लेना था 6000, जिसमें 60% पैसा हमारा डूब चुका है, 40% का उसने पेमेंट कर दिया है। क्लियर हो गया ना। अब आप सोचोगे सर इसमें अभी तो आप बोलते थे कि जो पैसा नहीं मिलता वो डिस्काउंट होता है। भाई सुनो, इतना भारी भरकम डिस्काउंट कोई नहीं देगा 40% का, ठीक है, वो बैड डेट्स ही है, डूब गया है। आगे लिखा है 2500 रुपए रिपेयर के लिए दिए हैं टू प्राइवेट हाउस। ध्यान से सुनो भाई, घर के रिपेयर का पैसा तुम बिजनेस से पेमेंट कर रहे हो तो वो ड्राइंग्स तो मानी जाएगी ना, तो एंट्री क्या बन जाएगी, drawings account debit to cash account. ठीक है, घर का पैसा है तो घर से दो ना, यहां से क्यों दे रहे हो, तो एंट्री क्या हो जाएगी, drawings account debit to cash account. Amount कितना आएगा, ये आएगा सर 2500 रुपए और 2500 रुपए। नेक्स्ट journal entry क्या है, यहीं पे कर देता हूं मैं, देखो जरा लास्ट वाली पढ़ो आप। पेड सैलरी, आगे लिखा है paid salary to Ram Kumar 2000 रुपए। सैलरी किसी को भी देंगे, हमारे बिजनेस के लिए एक्सपेंसेस है तो उसको नाम से नहीं लिखेंगे, सैलरी के नाम से लिखेंगे, है ना। तो एंट्री क्या हो जाएगी, सैलरी अकाउंट डेबिट, कितने रुपए का खर्चा किया है भाई, 2000 रुपए। 20 लिख दिया, अच्छा ऐसे मिटेगा भी नहीं, चलो ऐसे मिटेगा, पूरा ही मिटा दो। कितने रुपए पेमेंट करा है सैलरी हमने, 2000 रुपए, और कैश पेमेंट करा है ना तो टू कैश अकाउंट आ जाएगा। अगर चेक देते तो टू बैंक लिख देते। क्लियर हो गया, इसको भी नोट करना है आपको। लास्ट ट्रांजेक्शन क्या है इस क्वेश्चन का, sold goods to Ram Darash worth rupees 2000 subjected to trade discount 10%। अरे कुछ नहीं है यार, वही चीज है, 2000 रुपए का माल बेचा है हमने रामदरस को, तो एंट्री क्या हो जाएगी, राम दरस को कर दो डेबिट, ठीक है, राम दरस अकाउंट डेबिट। और टू में क्या आ जाएगा, सेल्स अकाउंट। 2000 का 10% घटा दो 200 रुपए, तो सेल्स में जाएगा 1800 रुपए। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए इसको भी नोट करिए आप लोग, फिर हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नोट करना हो या स्क्रीनशॉट लेना हो, इसलिए मैं स्क्रीन से साइड हो जाता हूं, आप इसको नोट करिए प्रॉपर तरीके से, फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए I hope आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, तो फिर आगे बढ़ जाएं। पूरा ही मिटाता हूं मैं। क्वेश्चन नंबर 23 पर आ जाओ जरा। क्वेश्चन नंबर 23, आज कोशिश करेंगे journal entry खत्म करने की, देखो कितना हो जाता है। तो 23 में सबसे पहले लिखा है अलाउड डिस्काउंट टू 52 महेश। देखो जरा, डिस्काउंट अलाउड हमारे लिए एक्सपेंसेस होता है, तो इसको हम डेबिट कर देंगे, ठीक है। तो एंट्री क्या हो जाएगी, डिस्काउंट अलाउड अकाउंट डेबिट, और किसको दिया है उसका नाम क्रेडिट में, क्योंकि पैसे तो गए नहीं है यहाँ पे, है ना, तो उसका नाम लिख दो महेश अकाउंट। कितने रुपए का दिया है डिस्काउंट यहाँ पे, 50 रुपए का। किसी को जब हम डिस्काउंट देते हैं तो हमारा पैसा थोड़ी जाता है, इसलिए उस कस्टमर का हमने नाम लिख दिया यहाँ पर। क्लियर हो गया। फिर आगे क्या लिखा है भाई, 70 रुपए राम से कमीशन मिले हैं। दूसरा ट्रांजेक्शन, तो पैसा हमारे बिजनेस में आ गया, कितने रुपए आ गया, कैश अकाउंट डेबिट कर दो। पैसा आया है सर 70 रुपए, और जो आया है उसका नाम लिखो, तो आया क्या है, कमीशन, तो टू कमीशन अकाउंट 70 रुपए, ठीक है। अकाउंट लगा देना यहाँ पे, चलो मैं ही लगा देता हूँ, नरेशन खुद ही लिख देना, बीइंग कैश रिसीव्ड, है ना। तीसरा ट्रांजेक्शन क्या है सर, तीसरा ट्रांजेक्शन है रिसीव्ड 75 पैसा in rupee from a debtor of rupees 400। वही कहानी है, एक डेटर्स था जिससे हमको 400 रुपए लेने थे, लेकिन 75 पैसा इन रुपीज, मतलब 75% पैसा मिला है, मतलब 25% पैसा नहीं मिला, और उसका नाम नहीं लिखा है, उसका नाम डेटर है, डेटर मतलब जिससे पैसे लेने हैं। तो एंट्री क्या हो जाएगी, कैश अकाउंट डेबिट, बाकी का पैसा डूब गया, बैड डेट्स हो गया, तो उसको बैड डेट्स में कर देंगे और डेटर्स को क्रेडिट कर देंगे। तो चलो एंट्री बनाते हैं। एंट्री हो जाएगी कैश अकाउंट डेबिट। बाकी का पैसा कहाँ गया, डूब गया, तो बैड डेट्स को भी डेबिट कर दो, तो एंट्री होगी बैड डेट्स अकाउंट डेबिट, और टू में क्या आ जाएगा, डेटर्स अकाउंट। डेटर्स जिससे पैसे लेने हैं उसको क्रेडिट कर दो। अमाउंट कितना कितना आएगा जरा देखो। हमें डेटर्स से लेना था 400 रुपये, जिसने उसने 75 पैसा दे दिया है, मतलब 300 रुपये दे दिया है, तो बाकी का जो 100 रुपये था वो डूब गया। नरेशन क्या होगी, बीइंग कैश रिसीव्ड लिख देना तो भी चलेगा। आगे 200 रुपये का गुड्स जो है वो डिस्ट्रॉयड बाय फायर हो गया। लो भाई आग लग गई है तो गुड्स का लॉस हो गया, तो एंट्री बना लो जरा, लॉस बाय फायर अकाउंट को कर देंगे डेबिट में, loss by fire account debit, और गुड्स हमारा कम हो गया है तो परचेज को कर देंगे क्रेडिट में, टू परचेज अकाउंट। अमाउंट कितना है, 200 रुपए का, 200 रुपए डेबिट में, 200 रुपए क्रेडिट में। क्लियर हो गया। लास्ट journal entry क्या है सर, 200 रुपए ना चैरिटी में दे दिए, 100 रुपए का, gave charity to a temple ₹100, charity दे दिया मतलब डोनेशन होता है, और पैसा दिया है तो पैसा तो बिजनेस से गया भाई। तो लास्ट एंट्री बना लो, यहाँ पे क्या हो जाएगा, डोनेशन को डेबिट कर देंगे, डोनेशन अकाउंट डेबिट, और पैसा गया है तो टू कैश अकाउंट हो जाएगा। कितने रुपए गए हैं, 100 रुपए, तो 100 रुपए। नरेशन इसको नोट कर लेना है। अगेन क्वेश्चन को नोट करिए, then हम आगे बढ़ते हैं। चलिए नोट कर लिया सभी ने, आगे बढ़ जाए फिर। अब आगे देखिए जरा भाई कौन सा क्वेश्चन करना है हमें। सर हमें करना है 24वां क्वेश्चन। 24वें क्वेश्चन में भी वही कहानी है। अब तो लगभग चैप्टर खत्म हो गया है, बस एडवांस लेवल की थोड़ी एंट्रीज है वो बता देता हूं मैं। 24वें क्वेश्चन पर आइए जरा, बोर्ड को कर दिया है मैंने क्लीन। 24 क्वेश्चन पर आइए। 24वें क्वेश्चन का पहला पार्ट पढ़ना है। चेतन ने बिजनेस शुरू किया है 20,000 रुपए से और अपने दोस्त रवि से उधार लिया है। अब एक बात बताओ जरा मुझे, क्या ये कैपिटल है? है तो कैपिटल ही। अब क्या करेंगे भैया इसको, जरा देखो ध्यान से।
हमारे बिजनेस में पैसा तो आया ना, कितने रुपए का आया? 20,000 रुपए का। तो इसको हम कहाँ लिखेंगे? कैश अकाउंट डेबिट, ठीक है, और टू कैपिटल लिखेंगे, लेकिन यहां पर हमने उधार लिया है एक्चुअल में, तो रवि के लोन के नाम से भी लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि देखो अब रवि को पैसे कौन देगा, मैं पर्सनली तो दूंगा नहीं, बिजनेस ही देगा, तो वो बिजनेस के लोन माना जाएगा, तो टू रविज लोन अकाउंट कर देंगे। क्लियर हो गया? तो जरा एंट्री देखो, इसको कैपिटल में भी डाल सकते हो, लेकिन मैं इसको एज अ अकाउंटेंट क्या करने वाला हूं, रवि के लोन में लिखने वाला हूं। क्लियर हो गया? तो कितने तारीख की बात है भाई? 1 जुलाई। एक बार डेट लिख दिया है मैंने। बिजनेस में पैसा कितना आया? कैश अकाउंट डेबिट 20,000 रुपए आया, और वो पैसा लोन हो जाएगा, तो टू रवीज लोन अकाउंट, मतलब अब रवि को 20,000 रुपए बिजनेस को देना है। क्लियर हो गया ना? ये हो गया। आगे बढ़ जाएं। Bought goods from Mohinder for cash, invoice price 8,000 रुपए था, 15% TD, 10% CD। तो ये 3 तारीख की बात है, 3 जुलाई को। बॉट मतलब परचेज किया हमने, तो एंट्री क्या हो जाएगी? परचेज अकाउंट डेबिट हो जाएगा टू कैश अकाउंट और टू डिस्काउंट अकाउंट। जरा ध्यान से देखो, परचेज कितना किया हमने? 8,000 का 15% 1,200 रुपए घटा दो तो 6,800 रुपीज होता है, जिसपे हमने अब 10% का कैश डिस्काउंट 680 रुपए होता है, तो ये आ जाएगा 6120 रुपीज। मैं थोड़ा कैलकुलेशन फास्ट कर लेता हूं, आप भी देख लेना, सही होगा, ठीक है, और गड़बड़ भी हो तो कोई दिक्कत नहीं, आप तो सही कर लेना उसको। फिर आगे लिखा है किरण से 3,000 रुपए का गुड्स खरीदा है 4 तारीख को, तो गुड्स खरीदा मतलब परचेज, तो एंट्री क्या हो जाएगी? परचेज अकाउंट डेबिट हो जाएगा और टू में क्या आ जाएगा? Kiran's account, to Kiran's account. कितने रुपए का गुड्स खरीदा है भाई इन्होंने? 3,000 रुपए डेबिट में, 3,000 रुपए क्रेडिट में। आगे बढ़ जाएं, sold goods to Vijay for invoice price 4,000, allowed 20% TD, 10% CD, he paid half in cash. पूरी कहानी समझो। हमने विजय को गुड्स बेचा है 8 जुलाई को 4,000 रुपए का, 20% TD है, 10% CD है। यहां पर समझाता हूं मैं, ध्यान से समझना। 4,000 रुपए का गुड्स बेचा हमने, ठीक है, और माइनस कर देंगे सबसे पहले ट्रेड डिस्काउंट। कितने परसेंट का ट्रेड डिस्काउंट है भाई इस पे? 20% का, 8, ये 40,000 हो गया है, ठीक है, मिटा देता हूं मैं।
फिर से लिख दूंगा 4000 रुपए। 20% 800 रुपए घटाएंगे तो बचेगा कितना, 3200 रुपीज। अब इस 3200 रुपए में क्या हो रहा है, ध्यान से देखना। इस 3200 रुपए में 10% का कैश डिस्काउंट है, उसने आधा पैसा दिया है, तो सर इस 3200 रुपए में आधा नहीं दिया मतलब 1600 रुपए, और आधा दिया है 1600, इसका 10% 160 रुपए डिस्काउंट मतलब 1440 रुपए का कैश मिला है। और सोल्ड ट्रांजैक्शन है तो पैसा हमारे पास आया है बिजनेस में। तो अब आओ जरा 8 तारीख की एंट्री रिकॉर्ड करते हैं, ध्यान से देखना आप लोग, है ना। 8 तारीख की journal entry क्या हो जाएगी, सबसे पहले तो कैश अकाउंट डेबिट कर दो, कैश अकाउंट डेबिट, कितने पैसे आए हमारे पास, 1440 रुपए। फिर डिस्काउंट को भी डेबिट कर दो, डिस्काउंट अकाउंट डेबिट, कितने निकाला था सर हमने डिस्काउंट, 160 रुपए। फिर विजय जिसको माल बेचा है उससे पैसे कितने लेने हैं, तो विजय को भी डेबिट कर दो सर, उससे अभी 1600 रुपए लेना है। और इन तीनों का टोटल चला जाएगा सेल्स अकाउंट में। सेल्स का टोटल कितना हो रहा था सर, 3200 रुपए। समझ में आ गया सबको? ये वाली स्टेप भी आपको नोट करना पड़ेगा, ये क्लियर है, इसको नोट करिए, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो I hope आपने नोट कर लिया होगा। तो 9 तारीख की एंट्री पर आते हैं, ठीक है। Withdraw for personal use, cash 100 रुपए, गुड्स 200 रुपए। आप कहेंगे सर ये तो हमसे बनती है 9 तारीख वाली एंट्री, क्या हो जाएगी जरा देखो। 9 तारीख को पर्सनल यूज के लिए विड्रॉ करा है, उसको हम क्या कहते हैं, ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट। और क्या क्या विड्रॉ करा है सर, उसने पैसा विड्रॉ करा है तो टू कैश अकाउंट हो जाएगा। फिर उसने स्टॉक गुड्स भी लिया है तो परचेज को क्रेडिट कर दूंगा मैं, टू परचेज अकाउंट। क्लियर हो गया? कितने रुपए का है ये, 100 रुपए और 200 रुपए, टोटल अमाउंट 300 रुपए। नरेशन क्या हो जाएगी, वही कहानी है, बीइंग गुड्स विड्रॉल। फिर goods return to Kiran worth rupees 500 रुपए, 14 जुलाई की बात है, हमने टू है मतलब किरण को लौटाया है तो सेल्स रिटर्न हो जाएगा। तो सेल्स रिटर्न कहाँ जाता है, डेबिट में, तो एंट्री हो जाएगी sales return account debit to Kiran's account. कितने रुपए का गुड्स लौटाया हमने, 500 रुपए का।
नरेशन सभी में लिखना है आप लोगों को। फिर पेड सैलरी 800 रुपए इन कैश, 31 जुलाई की एंट्री देखो जरा, सैलरी दिया है 800 रुपए, तो एंट्री हो जाएगी salary account debit to cash account. कितने रुपए भाई? 800 रुपए, बीइंग सैलरी पेड। फिर आखिरी ट्रांजैक्शन है 400 रुपए का हमको इंटरेस्ट मिला है, तो एंट्री क्या हो जाएगी? Cash account debit to interest account. कितने रुपए का इंटरेस्ट मिला है? 400 रुपए का। नरेशन आपको सभी में लिखना है, कंपलसरी है, इसको भी नोट करिए। फिर आगे बढ़ते हैं, हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। चलो यार आधे घंटे पढ़ा दो भाई, मेहनत है, आलस भी करो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े हम। तो कितने हो गए आज के? 24। आते हैं 25 क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 25 पर। भाई कहानी वही है, मशीनरी खरीदा है हमने मोहन ब्रदर्स से, तो एंट्री क्या हो जाएगी? सबसे पहले परचेस को डेबिट कर देंगे, तो एंट्री हो जाएगी परचेज अकाउंट डेबिट, टू में क्या आ जाएगा? मोहन ब्रदर्स। मोहन ब्रदर्स कितने रुपए की मशीनरी खरीदी है? 15,000 है, 1500 रुपए है। ठीक है, पहली एंट्री सबको क्लियर हो गई होगी। दूसरी एंट्री में बढ़ते हैं। दूसरी एंट्री क्या है? मशीन के लिए कैरिज का पेमेंट करा है। कैरिज मतलब गाड़ी भाड़ा होता है, ठीक है ना। तो हमने मशीनरी के लिए अगर कैरिज पेमेंट करा है तो कैरिज हमारे लिए एक्सपेंसेस हो जाता है, ठीक है। तो कैरिज अकाउंट डेबिट हो जाएगा और पेमेंट यहां पर टू कैश अकाउंट कर देंगे, टू कैश अकाउंट। कितने रुपए? 50 रुपए। वैसे इसको हम मशीनरी में भी जोड़ सकते थे, पर यहां दिया नहीं है कि किसने पेमेंट करा है, कैसा है, इसलिए आप तो अलग से दिखा दो उसको, ठीक है। फिर गुड्स सोल्ड टू दीपक 900 रुपए का सिंपल journal entry होना है, दीपक के नाम से सेल्स रिकॉर्ड कर दो, तो एंट्री क्या हो जाएगी? Deepak account debit to sales account. कितने रुपए की सेल्स है भाई? 900 रुपए की।
उसके बाद cheque receive from Ramesh and deposited into bank, लिखा है ना, उसी दिन बैंक में जमा कर दिया, नहीं, चौथा ट्रांजैक्शन पढ़ना है। दीपक सेटल्ड his account, ध्यान से सुनो जरा क्या लिखा हुआ है। दीपक ने अकाउंट को सेटल्ड करा है। दीपक से 900 रुपए लेना था लेकिन दीपक ने 880 रुपए दिए हैं, तो बाकी का 20 रुपए कहाँ चला गया? डिस्काउंट में। तो एंट्री क्या हो जाएगी? कैश अकाउंट डेबिट कर देंगे, कैश अकाउंट डेबिट 880 रुपए, फिर डिस्काउंट अकाउंट डेबिट 20 रुपए, और टू में क्या आ जाएगा भाई? नाम उसका आ जाएगा, टू दीपक्स अकाउंट, कितना? 900 रुपए। क्लियर? इसको नोट करना है। इसी के आगे नेक्स्ट journal entry बता देता हूं आगे क्या है। तो आगे लिखा हुआ है cheque receive from Ramesh and deposited into bank. 5 तारीख को रमेश से चेक मिला, उसी दिन हमने बैंक में जमा कर दिया। चेक को अगर उसी दिन हम बैंक में जमा करेंगे तो बैंक अकाउंट हमारा डेबिट हो जाएगा। तो एंट्री क्या हो जाएगी? Bank account debit to Ramesh, यही नाम है ना, देख लो जरा, हाँ रमेश, 500 रुपए, 500 रुपए डेबिट में, 500 रुपए क्रेडिट में। नरेशन आपको खुद ही लिखना है, being cheque received and deposited into bank. Six journal entry क्या होना है? Withdraw from bank for office use. Office use के लिए पैसा निकाला, मतलब बिजनेस में पैसा आ गया है, तो पैसा आए तो लिखते हैं डेबिट साइड में, तो एंट्री हो जाएगी कैश अकाउंट डेबिट, और बैंक का बैलेंस कम हो गया तो टू बैंक अकाउंट हो जाएगा। तो कैश के डेबिट में 200 रुपए, बैंक के क्रेडिट में 200 रुपए, नरेशन बीइंग कैश रिसीव्ड या being cash withdrawal from bank लिख देना, चल जाएगा। आगे है भाई पेड सैलरी बाय चेक 100 रुपए की, सातवां ट्रांजेक्शन। तो देखो हमने सैलरी का पेमेंट करा है, तो एंट्री क्या हो जाएगी? सैलरी को डेबिट कर देंगे और चेक से दिया है तो बैंक को क्रेडिट कर देंगे। कितने रुपए की सैलरी? 100 रुपए की। नरेशन आपको ही लिखना है। लास्ट एंट्री क्या है इस क्वेश्चन की? कमीशन मिला है 350 रुपए का, तो पैसा आएगा तो कहां लिखेंगे? डेबिट में। तो एंट्री क्या हो जाएगी? कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा 350 रुपए का, और टू में क्या आ जाएगा? इनकम का नाम कमीशन अकाउंट 350 रुपए। That's it.
इसको नोट करिए, कोई डाउट हो तो देखिए मैंने आपको पहले ही बताया है, आप लोग मेरा ऐप डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपको मुझसे बात करनी है, कुछ पूछना है, कुछ समझना है, बिल्कुल पूछ सकते हैं। इसको नोट करिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 26। 26 की पहली journal entry देखो जरा भाई, वही है, बिजनेस शुरू किया है 20,000 रुपए से, तो पहली journal entry तो बड़ी आसान होती है। आप कहेंगे सर ये तो हमसे बनी जाएगी, भाई कैश अकाउंट डेबिट कर दो, कैश अकाउंट डेबिट, और टू में क्या आ जाएगा, capital account, to capital account. ठीक है, दूसरी अमाउंट भी लिख देता हूं 20,000 रुपए। दूसरी journal entry क्या दी है, गुड्स 10,000 रुपए का था, बिमल से 10% TD 5% CD पर खरीदा है, खरीदा मतलब परचेज हो जाएगा, तो एंट्री क्या हो जाएगी, purchase account debit to cash account, और टू में क्या आ जाएगा, डिस्काउंट अकाउंट। कितने रुपए का खरीदा है बताओ जरा। सर हमने खरीदा है 10,000 का, 20% ट्रेड डिस्काउंट घटा देंगे, ये बचेगा 8,000 रुपए का। फिर 5% का कैश डिस्काउंट है, तो सर 8,000 का 5% कितना होगा बताओ जरा, 400 रुपए होगा, तो 7,600 रुपीज का कैश पेमेंट हो जाएगा। क्लियर है सर? आगे बढ़ते हैं जरा। हमने सर गुड्स खरीदा है 6,000 का, 10% TD है, बस इस पे तो सीधा है परचेज अकाउंट डेबिट 6 तारीख को। तीसरा ट्रांजैक्शन है, जरा ध्यान से देखना, सिंपल सी एंट्री है, परचेज अकाउंट को डेबिट करना है और टू में क्या आ जाएगा भाई, यहाँ पे कंपनी का नाम क्या है, पाल एंड सन्स, तो टू पाल एंड सन्स, ये नाम जरा अच्छे से लिख लेना।
पाल एंड, लो भाई एस ऐसी कर देता हूँ, थोड़ा गलत है चल जाएगा, नाम ही तो गलत है, क्या दिक्कत है। पाल एंड सन्स 6000 का 10% घट करना है तो 600 आएगा, मतलब हमने 5400 रुपीज़ का सामान खरीदा है। क्लियर हो गया? इसकी नरेशन लिखना है आपको, सिंपल है ये। फिर विमल का है 200 रुपए का ड्यू टू डैमेज, लिखा है goods return to Bimal of list price 200 due to damage. 200 रुपए का गुड्स विमल को लौटा दिया, 2 है मतलब ये परचेज रिटर्न होगा, तो एंट्री क्या हो जाएगी, विमल को कर देंगे डेबिट में, ठीक है। तो विमल्स अकाउंट डेबिट हो जाएगा और उसको माल लौटाएंगे टू परचेज रिटर्न। अब एक चीज देखो जरा, क्या विमल से हमने कोई ट्रांजैक्शन किया है इस क्वेश्चन में? सर विमल से हमने कहीं कोई ट्रांजैक्शन नहीं किया है, पर ऊपर एक बार देखना पड़ेगा कहीं विमल से कुछ किया तो नहीं है। हाँ सर 20% ट्रेड डिस्काउंट दिया था सर, तो भाई ये जो 2% है ना उसका 20% उस पर भी घटाना पड़ेगा। माल तभी तो लौटाएंगे, क्योंकि माल जो है खरीदते समय, ये वाला परचेज करते समय उससे हमको डिस्काउंट मिला था, तो अब डिस्काउंट तो काटना पड़ेगा। ये हमारे लिए परचेज रिटर्न है, ठीक है ना। तो एंट्री के 200 का भी 20% घटा दो आप, तो 200 का 20% 40 रुपये होता है, तो यहाँ 160 रुपये आएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको ध्यान से समझ लेना आप, ठीक है। आप लोगों को आगे ये डाउट भी हो सकता है। 12वां तो आसान है, 12 तारीख का goods withdraw for personal use, तो drawings account debit to cash हो जाएगा। देख लो जरा पांचवा ट्रांजेक्शन, सिंपल journal entry होना है इसकी, drawings account debit to cash account. कितने रुपए का है ये सर? ये है 500 रुपए का, ठीक है। अब आगे बढ़े, नेक्स्ट ट्रांजेक्शन करते हैं, इसके कौन कौन से हैं। सर यहां लिखा है कि रोहित को बेचा है 2000 का, 5% CD 1%, 5% TD 1% CD। 22 तारीख की बात है, बेचा है मतलब सेल्स है, मतलब पैसा हमारे पास आया, तो एंट्री हो जाएगी कैश अकाउंट डेबिट, डिस्काउंट को भी डेबिट कर दो तो डिस्काउंट अकाउंट डेबिट, और टू में चला जाएगा सेल्स अकाउंट, ठीक है, टू सेल्स अकाउंट। जरा ध्यान से देखना है, 2000 का 5% 100 रुपये होता है, तो घटा दो 1900 रुपये। अब 1900 का 1% डिस्काउंट है भाई 19 रुपये है ही है।
हाँ, 1% ही डिस्काउंट है तो 19 रुपए होगा, तो बाकी का पैसा हमको मिल गया। कितना मिलेगा? 1881, 1881 रुपए का। क्लियर हो गया। अगला ट्रांजैक्शन कौन सा है? चैरिटी में दिया है हमने 100 रुपए का कैश, 50 रुपए का गुड्स। तो चैरिटी मतलब डोनेशन, 28 तारीख की बात है, तो डोनेशन को डेबिट कर दो, एंट्री हो जाएगी डोनेशन अकाउंट डेबिट 300 रुपए और टू कैश अकाउंट और टू में और क्या आ जाएगा, गुड्स है तो परचेज अकाउंट, 200 रुपए यहां, 100 रुपए यहां। फिर 450 रुपए ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस के पेमेंट करे हैं हमने, ठीक है। तो एंट्री क्या बनेगी? Travelling expenses account debit to cash account, 450 रुपए, 450 रुपए, ठीक है। तो इसको नोट करिए। मैंने अभी सोचा था कि मैं आज ही journal entry कंप्लीट करा दूंगा, लेकिन अभी मुझे दूसरी क्लास लेनी है तो एक क्लास और लगेगी। नेक्स्ट क्लास में journal entry कंप्लीट हो जाएगी, फिर हम आ जाएंगे सब्सिडरी बुक्स में, वहां से हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। Okay, so thanks for connecting everyone, मिलते हैं अगली क्लास में। अगर आप लोगों ने अभी तक ऐप डाउनलोड नहीं करा है तो एक बार ऐप डाउनलोड करिए, वहां पर भी आपको बहुत सारी चीजें मिलेंगी। Okay, so bye bye to all of you.